कि हैं लो श्रूंस वेलकम टो एक्टा क्लासेश आप पैशनेट बाइलोजी लेक्टिर तोड़े आपके प्रीविस चेप्टर लाइफ प्रोसेस से भी तो जिसने लाइफ प्रोसेस की वीडियोज नहीं देखी है उसको जरूर जरूर देखिएगा नहीं तो आपको कोई भी नहीं मिलने वाला है ओके तो श्टार्ट करते हैं इस चेप्टर को और मैंने कहां बात छोड़ी थी उस चेप्टर में वह हम डिसकस करेंगे और आज की लेक्टिर में मैं आपको सिर्फ और सिर्फ इंट्रोड़क्शन देने जा रहा हूं ठीक है जी तो सुनिए गधियान स टार्च का नाम था लाइफ प्रोसेसल लाइफ प्रोसेसल में हम ऐसी सभी प्रोसेसिस को पड़ते हैं जोकि किसले जाओरी होती है जिन्दा रहने के लिए एसेंसियल for being alive जिन्दा रहने के लिए जो प्रोसेस ज़रुरी होती है उनको लाइफ प्रोसेस बोलते हैं आपको पता ही होगा कि कौन कौन सी प्रोसेस लाइफ प्रोसेस में आती है चार प्रोसेस थी आपको नाम पता ही है उनके फिर भी मैं एक छाम कौन कौनसे थे हैं स्यवसे पहले हमने पढ़ा then nutrition हमने जाना और फिर हमने जाना था राइस्पिरेशन की कैसे हमें एनर्जी मिलती है फूड से और फिर हमने जाना कि हमारी बॉड़ी से गंदगी कैसे बाहर निकलती है मेटाबॉलिक वेष्ट उसको एक्स्रीशिट तो ये सबी चारो प्रोसेस कौन से लाइफ प्रोसेस होती है अगर आप इनमें से किसी एक प्रोसेस को बंद कर देते हो ते डेफिनिटली आप जिन्दा नहीं रह पाएंगे ये इतना आसान है अब मान कि चलो आपकी गली में कोई जीव कोई living being सोया हुआ है ठीक है मान कि चलो एक और्गेजम है ए और एक जीव है भी ठीक है मतलब मान कि चलो एक डॉग है ये ए डॉग है और ये बी डॉग है ठीक है ए डॉग मूवमेंट नहीं कर रहा है ए डॉग क्या नहीं कर रहा है मूवमेंट नहीं कर रहा है बी डॉग भी मूवमेंट नहीं कर रहा है अभी के केस में ठीक है ए डॉग ब्रीफिंग कर रहा है ब्रीफिंग ब्रीफिंग मतलब सांस ले रहा है बी डॉग सांस भी नहीं ले रहा है चीग है तो ऐसे केस में ये बोल दूगा कि जो बी डॉग है वो डैड है अब लग कि वह एलाइव नहीं है जिन्दा नहीं है या तो जिन्दा नहीं है या फिर मरा हुआ है कुछ भी आप बोल सकते हैं तो इसका मतलब यह होग है कि अगर कोई जीव एलाइव है तो उसके अंदर ये दोनों प्रोसेस होनी चाहिए एक तो मूव्मेंट होनी चाहिए आट-लिस्ट एक तो होना ही चाहिए जैसे कि कोई मूव्मेंट नहीं कर रहा है माने कि इसको बेस्ता करोगे आप आप उठा के एक इस टॉन या फिर उसमें लाथ ही तोड़ा पेर टच करके उसको हिलाओगे तो वो तुरणत ही क्या ाप जा कर देगा तुरणत ही वह मूर्मेंट शो खे क्रेगा तो अ स्चिंथ device क्या है वह तो एलाईय तो अगर खूओ अ पोब पैचानते कैसे हैं एक तो इसके इंदर बीधिंग चलने चाहिए या फिर उसके इंदर movement होए कङए दोरों ही काम होने चाहिए बीधिंग तो चलने ही चाहिए तो 24 आवर चलने चाहिए लेकिन movement इसके बाने का में अटका दी यहां पर ते कि उसकी बॉडी हिल रही है movement फिर बात मैंने अठका दी आपकी आप अब देखो movement भी दो तरह से होती है या तो growth की result में होगी या फिर as a result of growth नहीं होगी इस से पहले कि मैं आगे बढ़ूं आपको growth का meaning समझा देता हूं growth का मतलब होता है increase in size और mass size या mass में बढ़ने को हम क्या बोल देंगे growth बोल देंगे अच्छा जी फिर यह mass क्या है सर हम तो इतने डंब है सर हमें तो mass का meaning बता कि mass क्या होता है तो देखो mass का मतलब होता है amount of substance amount of substance को mass बोलता है यह डेक्षिशन में आपको scientific बताई है फूर एक बॉडियस के अंदर cell के नंबर ज्यादा है इसके अंदर cell के नंबर माई चलो 100 है मतलब यहां पर cell के amount कितना होगे 100 और एक बॉडियस में cell के amount कितना होगे 50 हो गया तो ऑविस सी बात होगी इसके अंदर amount of substance ज्यादा है तो इसका mass भी ज्यादा आएगा और इसका mass जो होगा वो कम आएगा अब मास को मैं नहीं पढ़ा रहा हूँ इस चप्टर को हमें आगे चलाना ही दीजिए अगर आप ज़्यादा confusion में हो तो आप लाइफ प्रोसेस वाले चप्र को देख लिजिए ध्याद से अब आगे चलते हैं आई हो आपको यहां तक सर्में होगे मैंने बात जो अटका ही हो movement पे अटका दी है अब आगे चलते है movement या तो आपकी growth की वज़या से होगी या फिर movement आपकी growth की वज़या स बीज में सेvette if related is a message सुइदलिंस सीड आब जानते हैं इस प्रोसेस को सीड़िक निकलने के प्रोसेस को हम सीड जियर्मीनेंशन बोलते हैं कि ईकी सीड इस से सीड निकलने 6 है अब देखो इसको आप लोग अब यह movement caused by growth ऐसे सीड से plant बड़ा होगा होता जाएगा होता जा रहा है तो यह जो movement हो रही है अब देख सकते हैं और कुछ movement ऐसी होती है वह growth result में नई होती है जैसे कि यह दौड रही है आप जो नाम इसको देना चाओ वो दे सकते हो हाला कि इसको cat बोलते हैं अगर आपको पता ना हो तो चीक है ना इसको क्या बोलते हैं तो आगे चलते हैं अच्छा एसी और भी movement है जो growth की वैसे नहीं होती है जैसे कि चिल्डरन जूला जूलते हैं बच्चे जब जूला जूलते हैं वह growth की वैसे तो नहीं होता है कोई पशू है भैस है बफैलो को बहस बोलते है कुछ सहरी लोगों को अगर नहीं पता हो तो दीजेगा ठीक है वह अपने चारे को चवा रही होते जो उसका फूड होता है उसको जब चवाती है तो वह growth की वैसे नहीं हो रहा है इस बात को मैं और थोड़ा बड़ा बताना चाहूँगा फिलाला को यह तो समझ में आए गया होगा कि कुछ movement तो growth की वैसे होती है और कुछ movement growth वैसे नहीं होती है अच्छा जी चेप्टर में आगे चलेंगे मैं आपको introduction दे रहा हूँ ठीक है बहुत जदा डीप नहीं चल रहे हैं बस जो बात हैं बता रहा हूं उस पर सोचिए थोड़ा और agree कीजिए और आगे चलते हैं ठीक है इसके बार अच्छा जी लेकिन हम अभी जो मैंने बताया कि growth जो मैंने बताया ब्रीफिंग और movement को हम life के साथ relate क्यों करते हैं क्यों करते हैं हम इसको associate life के साथ देखिए बई movement जो भी होती है ना body के अंदर वो environment में आए हुए change माने चलो environment में कुछ भी change आया है environment आपके environment में कुछ भी change आ रहा है तो उसकी result में आप कोई ना कोई movement करोगे कोई ना कोई movement करोगे और इस environment को response देंगे हम अपने environment के साथ interaction कर रहे होते हैं हम अपने चाऊचे में यह कर रहे होते हैं अपने environment के साथ जो करते हैं जो हम इंट्रेक्शन करते हैं आपने environment के साथ इस चीज की स्टडी को हम ecology बोलते हैं क्या बोलते हैं ecology सब्सक्राइब करते हैं एक्जामपल जैसे कि अगर आपको एक रूम में गर्मी लग रही होती है और आपको खवर मिल जाए कि इस दूसरे रूम में इसी चल रहा है मनलब कि एक रूम वन है और एक रूम टू है ठीक है और आपको इस रूम में फील हो रहा है कि बहुत ज़्यादा गर्मी क्योंकि यहां पर टैंपर्चर है वो ज़्यादा है और इधर में जो टैंपर्चर ह है तो आपको पता चली और आपके पास option भी है कि आप यहां से यहां मूव कर सकते हो तो आप यहां से यहां मतलब कि आपके एंवार्मेंट में टैंप्चर बढ़ गया तो आप मुझे ने बता कैसे जाओगे तो यह जो मुवमेंट हुई यह किस वाइस हुई एंवार्मेंट में आए हुए चेंज की वैसे देखिए मैं आपको फिस रिमाइंट करा रहा हूँ मैं आपको इंट्रॉक्षन दे रहा हूँ आज चेप्टर का ठीक है क्योंकि अगर मैंने आपको इस चेप्टर के रिगार्डिंग इंट्रेस्ट पैदा नहीं किया और सीधर रटाने पे ध्यान दिलवा दिया कि ये नियूरोन होता है ये बरेन होता है इसके इतने हिस्से होते हैं ये ये काम करता हूँ करता है तो मजा नहीं आएगा हमें चाहिए मजा ठीक है हमें चाहिए इंट्रेस्ट ठीक है अच्छा तो आप को हम लोग मूवमेंट क्यों करते हैं ठीक है अच्छा अगर एक रूम में आग लग गई ठीक है मान के चलो एक रूम में क्या लग गई आग लग गई तो आप इस रूम को छोड़के भागेंगे ठीक है एक रूम में मान के चलो क्या लगई वे आग लगई तो आप उस आग वाली जगह को छोड़के भावोगे किसी ऐसे जगह पर जहां आप बच सको, जहां आप जिन्दा रहे सको, अपने सर्वाइवल के लिए हम मुवमेंट करते हैं मुवमेंट भी क्यों करी हमने? अपने सर्वाइवल के लिए सब्सक्राइब कर पाएं और जो हम सर्वाइब कर पाएंगे तभी तो हम जिंदा रहे पाएंगे इसलिए मैंने डायगराम आपको समझाएं तो देखो यह जो तॉम मैं इसको टॉम मोला जाम ठीक है मैंने इसको कहना है तॉम दे दिया यह जो टॉम है यह किसी चूहे के पीछे भाग रहा होगा इसको मैंने यह नाम देदिया ठीक है अब समझ बहुँढ़ें शर आपने इस बात को हम यहां डिसकसर नहीं करेंगे लेकिन यहां सुनिए बात को मैं क्या बताना चाह रहा हूं अब जो यह टॉम है यह इस चुहे के पीछे भाग रहा है इस नॉट कॉजड बाइ ग्रोथ यह ग्रोथ की वज़े से तो मुवमेंट नहीं हो रही है का यह इसलिए मुवमेंट कर रहा है कोकि इसको इसको खाना है और क्या लेनाए निऊटरीशन लेना है इसको एट JASON में जब चूहा दिखेगा जैसे ही इस कैट को अपने एन्वार्मेंट में कोई रेट दिख जाएगा तो इसने क्या शो करी मूवमेंट शो करी ठीक है यह एक सिंपल सा एक्जामपल दे रहा हूं अब ही मैं आपको और जो बच्चे जूला जूल रहे थे ठीक है जो बच्चे यह देखो कितना मस जूल रहा है तो बच्चे जो जूला जूलते हैं वह भी गरोत की वैसे नहीं गरोत की वैसे यह मूवमेंट नहीं हो रही है यह वाली सब्सक्राइब कर नयु tenían ह alcanz बदू है तो यह जो बच्छा जूला जूल रहा है ये इसलिए जूल रहा है कि इसको चाहिए ये मज़ा, प्लैजर, फन, ठीक है, अपनी खुसी के लिए जूल रहा है, लेकिन किसले नहीं जूल रहा है, ग्रोथ के लिए, मतलब ग्रोथ के लिए नहीं, सॉरी, ग्रोथ की वज़य से ये मूवमेंट नहीं हो रही है, ये मूव तो आहे हो आपको यहां तरquence उती जो ग्रोशce वैसे लेकिन मूवमेंट को हमने किसे साथ लाइव के साथ एसूसियेट किया ठीक है और मूवमेंट भी कब होती है जब एक दम से जैसे आप सो भी रही हों तो एकदम से लाइट जलती है तो आप कहते हैं आरे भाई ये लाइट बंद कर दो ना तकलीफ हो रही है मुझे या फिर आप कहीं रोड पर जा रहो है एकदम से कोई गाड़ी आ रही हो और एकदम फ्लेस लाइट उसने तेज कर दिया आपको की तर या लेते हो तो आप एक चेंज को महसूस और फिर आप उसके द्वारा मूवमेंट क्या करने के लिए अभी बदाया है अभी ब Kathryn सब्सक्राना है अपने अभण अभी सर्वाईव करना है क्या करना भी सर्वाईव करना है और अगर हम सर्वाईव कर पाएंगे तभी तो हम जिंदा रहे पाएंगे भई ठीक है ना और मैंने बोला सा शुरू में कि मैं इस चैप्टर को रिड करूंगा लाइफ प्रोसेस से तो को लाइफ प्रोसेस आना चाहिए भई ठीक है तो देख सकते हो अगर आपने गरम ऑबजेक्ट को टच किया है तो हाँ से घृकष करके रखता हूं नई ऐसे नहीं चलता है आप तुरंट एक्शन लेंगे और तुरंध हताएंगे क्या करों क्या ना करों हटाउं हाथ नहीं हटाऊं तो आंद रस्पोंस करते अब तुरंट इस एंवारंक्ट में हुए चेंज हो जो एंवार्मेंट में इन्वार्मेंट में क्या हुआ है जो रहा है उसके सखे privalix करी मोड़े हात ने अपने आपको बचाने के लिए और हमने रेस्टाब दे दिया इस एक्ष्टन साथ को ठिक है तो अगर किसी कीम और में कुछ दो करता है हमारे सिस्टम को कि हमारे सिस्टम क्या करे कुछ एप्रॉपेट मुवमेंट करे किसकी रेस्पोंस में इस एनवार में में हुए change के response में I hope अभी तक तो आपको इस वर में आ गया हो कि मैं ये movement movement क्यों कर रहा हूँ और क्यों हम लोग movement करते हैं ठीक है अच्छा और example लेते हैं आप जो ये movement भी करते हो ना बहुत सुच समझ के करते हो जैसे कि अगर आपको क्लास में बात करने हुदे टीचर सामने होता है तो आप क्या करते हो ऐसे चुछ भी बात करते हुआ आप ऐसे बात करते हुआ आप ऐसे बात नहीं करते हो चल्ला चल्ला को टीचर खडूस टीचर सामने हो आप ऐसे चल्ला के बात नहीं करते हो त मूव्मेंट के हिसाम से सोचते हैं इसके बारे में सोचते हैं कि हमें करना चाहिए मैं यहाँ पर था हम ऐसे चलाके बात करेंगे नहीं कैसे बात करेंगे एसे इस तो येns॥ तो ये लाइन ही आ टा मौमेंट टू भी मेड यह किस पर डबै involved करते है पर डबिपेंड करता है जो सको ट्रिगर कर रहा है हम आपии डीजे पर नाशते होंगे सभी डीजे पर नाशते हो तो दूसरी तरफ स्पीकर्स रखे हुए होते हैं बड़े-बड़े स्पीकर्स रखे हुए होते हैं बड़े-बड़े इस टाइम पर अगर आपको अपने दोस्ट से बात करनी है किसे बात करनी है अगर इस टाइम पर अवे आपको यहां आप खड़े हो ठीक है और आपको अपने दोस्ट से बात करनी है तो आप चिल्ला-चिल्ला के बात करोगे कि यहां environment अलग है इधर में environment अलग है और जो यह मैंने वदाया इसे बात चल रहा है कि हम जो भी movement लेते हैं यह इस पर करता है कि उस टाइम का इवेंट क्या चल रहा है इवेंट क्या चल रहा है तो फिर सभी लिविंग और जिम को कुछ ना कुछ ऐसे सिस्टम की तो जुरत पड़ेगी जो इस movement को क्या करे कंट्रोल करे और हमारे सभी farm को कोडिनीशन में रखे इसी के साथ हमारा introduction खतम होता है आयूप आपने समझाओ कि हमें इस nervous system की जो मैं आपको अवी आगे पढ़ाऊंगा थीक है इस nervous system की जुरत क्यों पड़ती है लिविंग बिंस को क्योंकि हमें अपनी movement को control करना होता है ठीक है I hope मैंने जो ये interest create किया है इस chapter में वो आपको पसंद आया होगा और next lecture आएगा पूरा मैं एक वारी में complete करा दोंगा animal का nervous system ठीक है फिर उसके बाद एक वीडियो और आएगी देखो पहले ये था lecture 1 जिसमें मैंने क्या दिया आपक लाइव बना रहा हूं लगा 40 मिट के ही पहुंच गया होगा अगर उसे कम हुआ तो आप खुस हो जाईएगा ठीक है lecture 2 में दोंगा पूरा nervous system animal का ठीक है पूरा nervous system animal का ठीक है पूरे animal का जो nervous system में उसकारे में बताऊं लेक्चर 3 आएगा plants के अंदर कैसे control होता है मतलब plants के अंदर nervous system नहीं होता है plants के अंदर hormone का system होता है तो hormones हमपड़ेंगे plant के अंदर कौन-कौन से hormones होते हैं और फिर लेक्चर 4 में पड़ेंगे हम animals के अंदर कौन-कौन से hormones हो पहुआ तो यह 4 lecture में यह मैं खतम कर दोंगा यह chapter ठीक है और मेль लेक्चर में quality में कमी नही अगर कोई भी डाउट बनता है तो आप कॉमेंट में डाल सेकते हो उसके लिए मैं अलग से वीडियो बना दूना तो बस यहां तक निए लेक्चर था और आपसे मिलते हैं जल्दी ही नेक्ट लेक्चर में धन्यवाद